अभिप्रेरण का जो छठवां महत्व वो इस प्रकार है। कर्मचारियों के आवागमन में कमी यानी reduction in the employees turnover. देखिए बच्चों, जब किसी फर्म में काम करने वाले एम्प्लॉयज़ या कर्मचारी क्या हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, उनको वहाँ कार्य करने की इच्छा खत्म हो जाती है और वह इस स्थिति में क्या करते हैं, चूँकि उनको अपने करियर का कोई ग्रोथ नहीं दिख रहा है, उनके इनकम के साधनों में वृद्धि नहीं दिख रही है, उनको ऐसा लग नहीं रहा है कि वो सेटिस्फाइड है अपने कार्य को करने की वजह से या संतुष्ट है अपने कार्य को लेकर के, उन स्थितियों में क्या होगा, वो उस फर्म या उस कंपनी को छोड़कर अगर उनको कोई अच्छी जगह और दूसरी नौकरी मिलती है तो वो क्या करेंगे, चले जाएँगे या स्विच कर लेंगे, हम कहते हैं इंग्लिश में। अब इन स्थितियों से बचने के लिए अभिप्रेरण बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है। कैसे देता है? जब अभिप्रेरित होता है व्यक्ति, चाहे वो फाइनेंशियल या मॉनेटरी रूप से, या अगर हम उसको पैसों की तरफ से मदद करें या उसकी प्रशंसा करके मदद करें या उसको पद दे करके उसकी महत्व को बढ़ाएँ, तो उस स्थिति में क्या होगा, वह व्यक्ति संतुष्ट महसूस करेगा। और जब वह संतुष्ट रहेगा, वह अपने वर्किंग एनवायरनमेंट या कार्य के वातावरण से संतुष्ट रहेगा, खुश रहेगा, तो वह क्या करेगा, दूसरी कंपनी में स्विच होने की या दूसरे कंपनी में जाने की नहीं सोचेगा। तो जो ये महत्व है या ये बिंदु यही स्पष्ट करता है कि कर्मचारियों के आवागमन में जो अभिप्रेरण है वो कमी करता है। हम सातवें महत्व की ओर बढ़ते हैं। सातवां महत्व कुछ इस प्रकार है, श्रम अनुपस्थिति में कमी यानी रिडक्शन इन एब्सेंटी। अब क्या हो गया, लोग निराश हैं या कर्मचारी निराश हैं, वो क्या करते हैं, छुट्टियां लेना शुरू कर देते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं। या तो उनको ऐसा लग रहा है जितनी मेहनत वो कर रहे हैं उस हिसाब से उनको वेतन उतना नहीं मिल रहा है, या इतने साल से अपना योगदान देने के बावजूद उनके वेतन में वृद्धि नहीं हो रही है, इसके अलावा उनका प्रमोशन नहीं हो रहा है, या करियर में ग्रोथ नहीं हो रहा है, या उनकी कहीं भी प्रशंसा नहीं हो रही है, केवल शोषण मात्र हो रहा है। तो इस स्थिति में क्या होते हैं, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो निराश हो जाते हैं और जब तक उनको दूसरी कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी या कुछ नया काम करने की जगह नहीं मिलती, वो क्या करने लगते हैं, काम चलाऊ काम करने लग जाते हैं। ये कैसे होता है, आधे दिन वो छुट्टी मार देते हैं या किन्हीं कामों के लिए वह नकार देते हैं या किसी वजह से उसको टाल देते हैं। तो इन सभी तो इन सारी स्थितियों से हमको जो निकालता है या किसी फर्म को जो बाहर निकालता है, वो एकमात्र कौन होता है? मोटिवेशन होता है या अभिप्रेरण होता है। तो बच्चों, इस तरीके से अभिप्रेरण के हमने सात महत्व समझे। आठवां महत्व कुछ इस प्रकार है। आठवां महत्व कहता है कि कर्मचारियों की नकारात्मक मनोवृत्ति को सकारात्मक मनोवृत्ति में बदलने में सहायक। Helps in changing negative attitude in positive attitude of employees. Simple सा फंडा है। आप खुश हैं, आप सेटिस्फाइड हैं, या हम कह सकते हैं एम्प्लॉयज़ खुश हैं और एम्प्लॉयज़ संतुष्ट हैं अपने फर्म से, तो जो उनकी नेगेटिविटी थी या जो उनकी कंपनी के प्रति नकारात्मक स्वभाव था वो अपने आप किसमें बदल गया? सकारात्मक स्वभाव में हो गया। तो यहाँ ये चेंज लाने में किसका योगदान था? एकमात्र अभिप्रेरण या मोटिवेशन का योगदान था। तो बच्चों, इन महत्वों को जानने के बाद हम निष्कर्ष यह निकाल सकते हैं कि जो फर्म या उपक्रम अपने एम्प्लॉयज़ को या कर्मचारियों को अभिप्रेरित रखते हैं या मोटिवेटेड फील कराते हैं या संतुष्ट रखते हैं, वो क्या होते हैं? वह अपने गोल्स यानी ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य को प्राप्त करने में उन्हें वह कर्मचारी बहुत मदद करते हैं और वह अपने गोल्स या ऑब्जेक्टिव को ईजीली या आराम से पा लेते हैं। बच्चों, ये तो हुई महत्व की बात। अब हम प्रक्रिया जानेंगे। अरे, मेरा फ़ोन ख़राब हो गया, कैसे करूं? अब मैं क्लासेस कैसे लूँगी? बच्चों तक मेरी क्लासेस या मेरी ऑनलाइन क्लासेस कैसे पहुंचेंगी? मैं जो पढ़ा रही हूँ बच्चों तक कैसे पहुंचेगा? जाती हूँ शॉप ले करके आती हूँ अपने लिए मोबाइल। अरे बहुत सारे रेंजेस में बहुत सारे मोबाइल्स अवेलेबल हैं, मेरे लिए कौन सा ठीक होगा? हाँ ये ठीक है, इस पे कार्य करके देखती हूँ, ये अच्छा चल रहा है, हाँ चलो ठीक है, मेरी जो आवश्यकता थी वो पूरी हुई, अब मैं आराम से क्लासेस ले सकती हूँ। बच्चों, आपने इस समय मेरे चेहरे पर बहुत सारे भाव देखे। आपने देखा कि मैं चिंता में आ गई या टेंशन में आ गई या एक पहले नीड ऑकर हो गई कि अरे मेरा मोबाइल ख़राब हो गया है जिससे मैं ऑनलाइन क्लासेस लेती थी, उस वजह से मैं चिंतित हो गई थी। फिर आपने देखा कि एक चिंता की वजह से वो इच्छा निर्मित हुई कि नहीं, मेरे पास एक नीड है कि मुझे बच्चों को पढ़ाना है और इस समय मैं पढ़ाने के लिए ऑनलाइन क्लासेस के लिए मोबाइल की मदद ले रही थी, उस पर वीडियो बनाती थी। अब चूँकि मोबाइल ख़राब हो गया है तो मुझे क्या करना है, एक ड्राइव या इच्छा मेरी निर्मित हुई कि नहीं मैं मोबाइल ख़रीद लेती हूँ।
उसके बाद मैंने क्या किया, मार्केट जा कर के बहुत सारी वैरायटीज़ में मोबाइल सर्च किए और वहाँ पे मेरी जितनी कैपेसिटी है या जितना मैं अफोर्ड कर सकती हूँ अपनी कीमत के अंदर मैंने अपना मोबाइल अपने लिए ले लिया। अब यदि वो मोबाइल बहुत अच्छे से कार्य कर रहा है तो मैं क्या सेटिस्फाइड फील कर रही हूँ, और उस मोबाइल की वजह से चूँकि मेरा कार्य पूरा हो रहा है कि मुझे ऑनलाइन क्लासेस लेनी है तो मैं टेंशन रिलीज़ हो गई। यही है प्रोसेस, और ये प्रोसेस देने वाले हैं सर रॉबिन्सन एंड कोटलर। इन्होंने ये प्रोसेस दिया। ये फिगर आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस फिगर को आप देखिए। इस फिगर के अनुसार सबसे पहली चीज़ इन्होंने कही है असंतुष्ट आवश्यकता यानी अनसेटिस्फाइड नीड। जैसे कि मेरी असंतुष्ट आवश्यकता क्या थी कि मेरा मोबाइल ख़राब हो गया है। अब हर व्यक्ति के लिए या हर एम्प्लॉय के लिए क्या होता है, उसकी असंतुष्ट आवश्यकता अलग-अलग होती है, जिसके लिए क्या करता है, छटपटाता है या उसको प्राप्त करने की कोशिश करता है। यहीं पे आती है दूसरा बिंदु या नेक्स्ट प्रोसेस का स्टेप, जिसे टेंशन या तनाव कहते हैं। अब वो चिंतित हो जाता है कि किस तरीके से अपनी उस इच्छा को पूरी किया जा सके। अब उसके लिए वो क्या करता है, उसकी इच्छाएं जागृत होती हैं कि मुझे ये चीज़ चाहिए और इसको मैं किस तरह अलग-अलग तरीक़ों से पा सकता हूँ और कैसे पा सकता हूँ। और उसके लिए फिर वो क्या करता है, खोज व्यवहार, जो कि चौथा स्टेप है, सर्च बिहेवियर, कि कैसे अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकता हूँ। खोज लिया, अब उनको जो चाहिए था। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या आता है, आवश्यकता संतुष्टि। अब जो मोबाइल मैंने लिया, अगर वह प्रॉपर काम नहीं कर रहा होता या जो मेरी नीड है या जो कह सकते हैं जो मेरी आवश्यकता है उसको पूरी नहीं कर रहा होता, उस स्थिति में क्या होता, उस स्थिति में होता ये कि मेरी जो नीड होती या आवश्यकता होती वो संतुष्ट नहीं होती या सेटिस्फाइड नहीं होती, तो यहाँ पे वो स्टेप ब्रेक हो जाता। लेकिन अगर मेरी नीड सेटिस्फाई हो रही है या मेरी आवश्यकता संतुष्ट हो रही है, उस स्थिति में होगा ये कि मैं तनाव मुक्त हो गई, जो कि इसका अंतिम स्टेप है इस पूरी प्रोसेस का। और जब तनाव मुक्त हो गई तो उस समय क्या हुआ, अब मैं अपने कार्य को पूरा मन लगा करके हंड्रेड परसेंट दे करके अपने से कर सकती हूँ। तो बच्चों, इस तरीके से आपने अभिप्रेरण की प्रक्रिया को एक उदाहरण से समझा। आइए अब हम मास्लो की हायरार्की थ्योरी जानेंगे, जो कि इस प्रकार है। इसे कहते हैं मास्लो की आवश्यकता प्राथमिकता विचारधारा या आवश्यकता क्रम सिद्धांत। सर मास्लो ने 1943 में यह जाना या यह आइडेंटिफाई किया कि किस तरीके से एक ह्यूमन या मनुष्य की नीड के क्रम को रखा जाए। ठीक है, अब वो नीड हमेशा बढ़ते क्रम में होनी चाहिए, उनके अनुसार ऐसा था, क्योंकि जो नीड है या आवश्यकता है वह अनंत है।
वह कभी समाप्त नहीं हो सकती। लेकिन मोटिवेशन थ्योरी के अंतर्गत इस नीड थ्योरी या मास्लो की थ्योरी को जानने के लिए उन्होंने ये थ्योरी दी, या नीड को जानने के लिए उन्होंने अपनी एक थ्योरी दी। इस थ्योरी के अनुसार जो आप बोर्ड पे ये ट्रायंगल या त्रिकोण देख रहे हैं, इसमें जो स्टेप वन या सबसे नीचे वाला पार्ट है वह सबसे पहली आवश्यकता होती है, जिसे हम शारीरिक आवश्यकता कहते हैं या फिजियोलॉजिकल नीड कहते हैं। इसमें क्या चीज़ें आती हैं बच्चों? जीवन जीने के लिए जो पहली, सबसे पहली चीज़ें होती हैं वो चीज़ें इन शारीरिक आवश्यकताओं में आती हैं। फ़ूड, शेल्टर, क्लोथिंग। फ़ूड यानी भोजन, शेल्टर यानी मकान, क्लोथिंग यानी वस्त्र। ये जो होते हैं शारीरिक आवश्यकताओं में आते हैं। उसके बाद हम दूसरे क्रम की ओर चलेंगे। दूसरा क्रम क्या है या दूसरा बिंदु क्या है? सुरक्षा तथा बचाव यानी सेफ्टी नीड्स। सेफ्टी नीड्स देखिए बच्चों दो प्रकार की होती हैं। पहली फिजिकल नीड्स होती हैं, दूसरी होती हैं इकोनॉमिकल नीड्स। फिजिकल नीड्स मतलब कहीं चोट ना लग जाए, ठीक है, और किसी वजह से कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, ये सारी चीज़ें फिजिकल नीड्स में आती हैं। इसके अलावा और हम इकोनॉमिकल नीड्स कैसे, जो भविष्य में के लिए हम जो पैसे जमा करके रखते हैं वो सारी चीज़ें किस में आती हैं? इकोनॉमिकल नीड्स में आती हैं। इसके बाद आती है सामाजिक आवश्यकता। अब व्यक्ति के पास भोजन है, मकान है, वस्त्र है, वो सुरक्षित है, तो अब व्यक्ति क्या चाहेगा? वो व्यक्ति चाहेगा कि उसके सगे संबंधी हों, जिनसे वो बातें कर सके, जिनसे वो मिल सके, जिससे जिनके साथ वो कुछ खुशी के क्षण व्यतीत कर सके। तो यहाँ आता है सामाजिक आवश्यकता या सोशल नीड्स। इसके बाद चौथा बिंदु कहता है कि सम्मान की आवश्यकता। यहाँ पे जो व्यक्ति है वो अपने लिए रिस्पेक्ट ढूंढता है, अपना स्टेटस बनाना चाहता है कि लोग उसका रिस्पेक्ट बने, वो इस पद पर ऐसा कार्य करे या कोई ऐसा कार्य करे जिससे उसकी लोग क्या करें, उसका सम्मान करें, उसका रिस्पेक्ट करें। उसके बाद आता है अंतिम जो है आत्म प्रेरित की आवश्यकता। इस नीड में क्या होता है, व्यक्ति जब अपने उद्देश्यों की पूर्ति कर लेता है तो यहाँ पे क्या आता है, ये आत्म प्रेरित नीड या आत्म प्रेरित आवश्यकता आती है। बच्चों जो मास्लो की हायरार्की थ्योरी आप देख रहे हैं, ये थ्योरी के अनुसार जो क्रम दिए गए हैं वो क्रम कभी परिवर्तित नहीं होते हैं। ये क्रम ऐसे ही बने होते हैं और इसमें जो संतुष्टि का क्रम आप देख रहे हैं नीचे से ऊपर की ओर जा रहा है।
अब मास्लो की थ्योरी हम जान लेने के बाद हम क्या करते हैं कि जो मास्लो ने जो विचारधाराएँ दी है या उनकी जो मान्यताएँ हैं विचारधाराओं की, उनको जानते हैं। मास्लो की थ्योरी के अनुसार जो लोगों का व्यवहार होता है वो उनकी आवश्यकताओं पर डिपेंड करता है। जो लोग भूखे हैं, जो लोगों के पास मकान नहीं है, जिन लोगों के पास अच्छे वस्त्र नहीं हैं, उनका व्यवहार अलग रहेगा। जिन लोगों के पास ये सारी चीज़ें हैं लेकिन पद नहीं है जैसे कि वो कार्य कर रहे हैं, उनका व्यवहार अलग रहेगा। तो जो पहला, पहली विचारधारा है या उसकी पहली मान्यता है वो इस तरीके से स्पष्ट होती है। दूसरी विचारधारा ये है कि लोगों की आवश्यकताएँ अनेक हैं, उनका क्रम निर्धारित किया जा सकता है, जैसे कि इस फिगर में आप देख रहे हैं। तीसरा है कि संतुष्ट आवश्यकताओं से अभिप्रेरण बंद हो जाता है। एक बार व्यक्ति संतुष्ट हो गया तो उसका अभिप्रेरण बंद हो जाता है। ये मास्लो की थ्योरी के अनुसार है कि वो क्या करता है, उस लेवल पे संतुष्ट हो गया है, अब वो क्या करेगा, अगले लेवल की ओर जाएगा। पहला लेवल सेटिस्फाइड हो गया, उसको मकान मिल गया, उसको अच्छा कपड़ा मिल गया, उसको अच्छा भोजन मिल गया, अब वो सेफ्टी नीड्स या सुरक्षा नीड्स की तरफ जाएगा। वहाँ पे भी वो संतुष्ट हो गया, उसके ऊपर क्या आ जाएगा, वो सामाजिक आवश्यकता की ओर, वहाँ पे भी वो संतुष्ट हो गया तो क्या करेगा, आप सम्मान की आवश्यकता खोज करेगा, और जब वहाँ पे भी वो संतुष्ट हो जाएगा तो वह उसके ऊपर की आवश्यकता की ओर बढ़ेगा। तो ये जो है तीसरी इसकी मान्यता है। चौथी है कि लोग अगली उच्च स्तरीय आवश्यकता पर तभी जाते हैं जब वह निम्न स्तरीय आवश्यकता को पूरी कर लेते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने मास्लो की विचारधारा की मान्यता को जाना। अब जो हम देख रहे हैं इस फिगर में, इसमें आप देख रहे होंगे कि एक तरफ मैंने व्यक्तिगत लिखा हुआ है और एक तरफ लिखा है संगठन संबंधी आवश्यकताएं। ये आप देख रहे हैं कि ये जो आवश्यकताएं हैं वो ऊपर की ओर जा रही हैं, यानी संतुष्टि का जो क्रम है वो ऊपर की ओर है। अगर हम व्यक्तिगत को देखें, व्यक्तिगत संबंधी आवश्यकताओं को देखें तो इसमें पहले लेवल पे आती है व्यक्ति की भूख, उसी के बाद दूसरी लेवल पे आती है उसकी आय स्थिरता, फिर वह चाहता है कि उनकी लोगों से मित्रता हो, उसका समाज में सम्मान मिले, ये चौथा पद की बात जहाँ आ रही है। और उसके बाद आती है स्कंद संतुष्टि की, वो पूरी तरह संतुष्ट है। उसी तरीके से हम इस तरफ देखें तो यहाँ पे दिख रहा है हमें संगठन संबंधी आवश्यकता। इसमें जो पहली आवश्यकता होगी वो मूल वेतन होगा। उसके बाद आएगी, जब सेफ्टी की बात कर रहे हैं तो पेंशन की योजना की बात आएगी, पेंशन संबंधी की वो रिटायर हो जाएंगे तो उनके बाद कौन से पेंशन प्लान्स उनको मिलेंगे, किस तरीके से वो अपना भरण करेंगे या अपनी जीविका चलाएंगे। तो ये सूचना सुरक्षा जो हमारा दूसरा बिंदु होता है या दूसरा चरण है मास्लो की हायरार्की थ्योरी का। तो संगठन संबंधी आवश्यकता में इसका दूसरे चरण में हम पेंशन योजना लेते हैं। तीसरे चरण में हम बात करेंगे कि सहयोगियों से मधुर संबंध, और चौथे चरण में हम देखेंगे पद शीर्षक और उसके बाद हम देखते हैं उद्देश्यों की प्राप्ति, जो कि अंतिम चरण है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने व्यक्तिगत एवं संगठन संबंधी आवश्यकताओं के क्रम को समझा। बच्चों, पूरी मास्लो की थ्योरी हमने जान ली, उनकी मान्यताएँ जान ली, अब व्यक्तिगत और संगठन संबंधी आवश्यकताओं का क्रम भी जान लिया। आइए इसके कुछ आलोचनाओं को भी जानते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, यह हमने अभी तक पढ़ा भी है कि मास्लो जी ने क्या कहा कि इनकी जो प्राथमिक यानी शारीरिक आवश्यकताएँ हैं वो स्थिर है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी, या आप आगे भी देखेंगे कि यह स्थिर नहीं है और दूसरी चीज़, यह परिस्थिति के अनुसार बदलती रहती है। दूसरी चीज़ ये है कि ये एक ही आवश्यकता पर बलवती होती है और शेष इनके अनुसार उस समय क्या होती हैं, महत्वहीन हो जाती। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। हो सकता है एक ही टाइम पे हमें घर में राशन भी भरना और उसी समय हमारे घर में कोई टेक्नोलॉजिकल डिफ़ॉल्ट हो गया हो या हमारा टीवी ख़राब हो गया हो, हमारा मोबाइल ख़राब हो गया हो, उस स्थिति में दोनों ही चीज़ें अलग हो गई। या हो सकता है हमें हमें हमारे ऑफिस में प्रमोशन की आवश्यकता हो, तो ऐसा हो सकता है क्या कि एक नीड सेटिस्फाइड जब तक नहीं हो रही तब तक दूसरी नहीं आ रही? नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तीसरी ये कहते हैं कि आवश्यकता का क्रम विभिन्न व्यक्तियों के लिए विभिन्न रहता है। हाँ, हर व्यक्ति के लिए हर जो आवश्यकता का क्रम होता है वो अलग-अलग होता है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने डिटेल में मास्लो की आवश्यकता की थ्योरी को जाना या इसे हायरार्की को जाना। बच्चों, आइए अब हम अभिप्रेरण यानी मोटिवेशन किस किस तरीके के होते हैं वो जानते हैं। ये जो होते हैं वित्तीय या मौद्रिक तथा अवित्तीय या अमौद्रिक प्रेरणाएं होती हैं। ये दो तरीके से होते हैं। इसे इंग्लिश में हम कहते हैं financial and non financial incentives. अब फाइनेंशियल यानी वित्तीय और अवित्तीय को इंग्लिश में हम नॉन फाइनेंशियल कहेंगे। बच्चों, जैसे कि किसी गाड़ी को चलाने के लिए उसके सभी चक्कों का बराबर होना ज़रूरी है या ठीक होना ज़रूरी है, तभी वह गाड़ी ठीक से चलेगी। उसी तरह मोटिवेशन लेवल में ये जो दो प्रेरणाएँ हैं, ये दोनों ही प्रेरणाएँ जो हैं अपने एम्प्लॉयज़ को अभिप्रेरित यानी मोटिवेटेड करने के लिए ज़रूरी है। कोई भी एक प्रेरणा जो है हर स्थिति में अभिप्रेरित करने के काम नहीं आती। जो दोनों प्रेरणाएँ हम देख रहे हैं, वित्तीय प्रेरणा और अवित्तीय प्रेरणा, इनको हम डिटेल में जानेंगे और वित्तीय और अवित्तीय प्रेरणाएँ कौन-कौन सी होती हैं इन्हें हम एक-एक करके समझेंगे। आइए सबसे पहले हम वित्तीय प्रेरणाओं को समझते हैं, यानी फाइनेंशियल इंसेंटिव्स क्या होते हैं। अब सवाल यह उठता है, फाइनेंशियल इंसेंटिव्स जो होते हैं वो प्रत्यक्ष रूप से जो होते हैं मुद्रा के रूप में आते हैं या उन पैसों के रूप में आते हैं जो कि एक एम्प्लॉय को मोटिवेट या अभिप्रेरित करता है। चाहे वह मुद्रा उसको उसकी सैलरी में दी जाए या सैलरी को बढ़ा के दी जाए या फिर उसको बोनस दिया जाए या अलग तरीके से इंसेंटिव्स दिया जाए। अब जब हमने वित्तीय जो इंसेंटिव है या वित्तीय प्रेरणा है उसको समझा है, तो वित्तीय प्रेरणा में कौन-कौन से ऐसे जो कह सकते हैं टेक्निक्स यूज़ होते हैं या तरीके काम में लाए जाते हैं जिससे कि क्या करें एम्प्लॉयज़ को अभिप्रेरित किया जा सके। अब इसमें जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, इन तरीकों का या इन प्रेरणाओं का यूज़ करके हम क्या करते हैं, एम्प्लॉयज़ को वित्तीय रूप से प्रेरित करते हैं। इसमें सबसे पहली जो प्रेरणा देख रहे हैं आप या इंसेंटिव्स देख रहे हैं आप, वो है वेतन एवं भत्ते, पे एंड अलाउंसेस जिसे कहते हैं। अब बच्चों इसमें जो होता है, जो मूल वेतन होता है या बेसिक पे स्केल कह सकते हैं, वो भी आता है, और महंगाई भत्ता यानी डियरनेस अलाउंस, ये चीज़ें सम्मिलित होती हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं दूसरा जो प्रेरणा है वह है उत्पादकता मजदूरी मिलान प्रेरणा यानी प्रोडक्टिविटी लिंक्ड वेज इंसेंटिव। इसमें क्या कहते हैं कि अगर प्रोडक्टिविटी यानी उत्पादकता ज़्यादा है तो उसी हिसाब से मजदूरों को भी उनकी मजदूरी ज़्यादा दी जाए। मतलब उत्पादकता से मजदूरी को लिंक करके या जोड़ा, जोड़ करके उनकी मजदूरी को बढ़ा करके देना बताया गया है। तीसरी प्रेरणा या तीसरे इंसेंटिव प्लान हम देखें तो वह ये कहता है कि बोनस देना। बच्चों बोनस शब्द आपने अक्सर देखा है कि हमारे देश में फेस्टिवल्स पे बोनस अधिक दिए जाते हैं। ये क्या होते हैं, जो वार्षिक रूप से जो व्यक्ति या एम्प्लॉयज़ कर्मचारी कार्य करते हैं, उन कर्मचारियों को उनके अच्छे कार्यों के लिए क्या दिया जाता है, एक मोटिवेशन या मोटिवेशन, एक अभिप्रेरण के रूप में उनको यह अमाउंट या राशि दी जाती है। अक्सर आपने सुना होगा आपके पेरेंट्स को जो कि वर्किंग हैं, उनको दिवाली बोनस मिलता है, दशहरा बोनस मिलता है, तो बोनस यहाँ पे आपने सुना है। उसके बाद हम बात करते हैं लाभ भागीदारी की यानी प्रॉफिट शेयरिंग की। प्रॉफिट शेयरिंग क्या होता है, एक कंपनी है, उसने अपना ईयरली टारगेट जो बनाया है, अब वह कंपनी अगर अपने ईयरली टारगेट जो उसने डिसाइड किया है या सोचा है उसको क्या करती है, प्राप्त करती है।
अब उस टारगेट को प्राप्त करने के बाद जो एड ऑन या प्लस में या जो इसके अतिरिक्त वो लाभार्जन करेंगे, उस लाभ को वो क्या करेंगे, अपने एम्प्लॉयज़ के साथ बांटेंगे। ये होता है प्रॉफिट शेयरिंग या हम कह सकते हैं इसे लाभ भागिता। इसके बाद आती है सहभागिता अथवा स्टॉक ऑप्शन, कोऑपरेशन और स्टॉक ऑप्शन। ये लाभ भागिता आपने देखा और इसके बाद जो नेक्स्ट बिंदु आप देख रहे हैं सहभागिता, ये दोनों लगभग सिमिलर हैं। डिफरेंस बस इतना है कि इसमें क्या होता है, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं मैनेजरियल लेवल पे भी क्या करते हैं, कार्य करते हैं और वो क्या कर सकते हैं, कंपनी के शेयर्स को खरीद सकते हैं और उससे अपना जो जीविका बढ़ा सकते हैं या लाभार्जन कर सकते हैं। उसके बाद आता है सेवानिवृत्ति लाभ या रिटायरमेंट बेनिफिट्स। बच्चों, सेवानिवृत्ति लाभ या रिटायरमेंट बेनिफिट्स में आपने प्रोविडेंट फंड सुना हुआ है। प्रोविडेंट फंड क्या होता है? इसमें जब तक व्यक्ति काम करता है उस समय से वो कुछ राशि और कंपनी, जिस कंपनी में काम कर रहा है उस फर्म की तरफ से भी कुछ राशि ऐड होकर के उसको ब्याज के साथ उसके रिटायरमेंट के बाद दी जाती है। ये प्रोविडेंट फंड सेवानिवृत्ति लाभ के बाद आता है। बच्चों, रिटायरमेंट बेनिफिट्स में पीएफ के अलावा एक ग्रेजुटी यानी उपदान भी एक ऐसा शब्द आपने सुना होगा जिसमें क्या होता है, जब एम्प्लॉयज़ जो काम करते हैं और रिटायरमेंट के बाद क्या होता है, उनके ओनर्स के द्वारा या फर्म के जो मालिक हैं उनके द्वारा क्या किया जाता है, कुछ राशि उनको दी जाती है कि इतने सालों तक आपने हमसे हमारे साथ कार्य किया है तो उसलिए आपको ये राशि कंपनी की ओर से प्रदान की जाती है। इसे हम ग्रेजुटी कहते हैं। और इसके बाद आप अनुलाभ या परक्विस्टीज जानते हैं। इसमें क्या होता है, बहुत सी कंपनियां ऐसी होती हैं जो अपने साथ कार्य करने वाले कर्मचारियों को क्या करती हैं, मकान देती हैं जिसका वो किराया नहीं लेती, फ्री बिजली, फ्री पानी, साथ ही हॉस्पिटल की सुविधा, बच्चों के लिए स्कूल, वो भी 50% फीस के डिस्काउंट के साथ देती हैं। तो जो ये अनुलाभ है या परक्विस्टीज़ हैं, यह जो है क्या करते हैं, ये वित्तीय रूप से अपने एम्प्लॉयज़ को क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं कि वो उस कंपनी में बने रहें और अपने कार्य को अच्छे तरीके से करें और अपने कार्य को करते हुए क्या करें, वो जो ऑर्गेनाइजेशन या संगठन के उद्देश्य को प्राप्त करें। बच्चों, वित्तीय हमने इंसेंटिव्स जाना या फाइनेंशियल इंसेंटिव्स में जितने भी इंसेंटिव प्लान्स काम करते हैं या इंसेंटिव्स जोड़े जाते हैं उनको जाना। आइए अब हम नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव प्लान्स को जानते हैं। बच्चों, ये जो नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, जो मिडिल लेवल मैनेजर्स या टॉप लेवल मैनेजर्स के लिए काम आते हैं। स्पेशली टॉप लेवल मैनेजर्स को ही हम कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वो फाइनेंशियली तो खुद ही मजबूत होते हैं, तो फाइनेंशियली उनको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है या फाइनेंशियली नीड को सेटिस्फाई करने के लिए उनको मोटिवेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बात आती है उनकी मनोवैज्ञानिक स्थिति पर उनके संतुष्ट होने के भाव की। जैसे कि हो सकता है वह अपने कार्य के लिए वो प्रोत्साहन चाह रहे हों या चाह रहे हों कि उनको चार लोगों के बीच वो पद मिले, वो ओहदा मिले, वो रिस्पेक्ट मिले। इन सारी चीज़ों को जब ऐड करते हैं या जोड़ते हैं तो वहाँ पे जो आती है नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट्स आती हैं या अवित्तीय अथवा अमौद्रिक प्रेरणाएँ आती हैं। अब अवित्तीय या अमौद्रिक प्रेरणाएँ कुछ इस प्रकार हैं। पहली प्रेरणा है पद यानी स्टेटस। इसमें क्या होगा, इसमें जो एम्प्लॉय है उसको अलग से केबिन दिया जाएगा, मस्त फर्स्ट क्लास केबिन जहाँ पे आ, सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो अवेलेबल होगी, बढ़िया फर्नीचर होगा, बढ़िया up to date laptop available होगा, वहाँ पे उसके पास बढ़िया फ़ोन होगा जिससे वो कॉल करके अपने सबॉर्डिनेट्स या सहकारियों को बुला सकता है। उसके लिए अलग से एक पीए अरेंज करके दिया जाएगा। तो इस स्थिति में क्या होगा, वो बड़ा रिस्पेक्टफुल फील करेगा और उसको ऐसा लगेगा कि नहीं, यहाँ पे मैं एक पद को धारण करता हूँ और उससे रिलेटेड जितनी भी रिक्वायरमेंट है और जितने भी अधिकार हैं वो मुझे मिले हैं। तो यहाँ पे वो मोटिवेटेड फील करेगा। ये होता है पद। उसके बाद आता है संगठनात्मक वातावरण, ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर। जब किसी संगठन का कल्चर या वातावरण कह सकते हैं फ्रेंडली होगा या सौहार्दपूर्ण होगा, उस स्थिति में वहाँ पर कार्य करना बहुत आरामदायक हो जाएगा या इजी से हम काम कर सकते हैं। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जब वर्किंग एनवायरनमेंट या कार्य करने का जो वातावरण है अच्छा होता है तो वहाँ पे कार्य करना भी आसान होता है। उससे क्या होता है, आप अपने सहकर कर्मचारियों या अपने अंडर जो एम्प्लॉयज़ कार्य कर रहे हैं उनके साथ आपकी बॉन्डिंग, आपके रिलेशन बहुत मजबूत होते हैं, जिससे कि क्या होता है, आप जो निर्देश आदेश दे रहे हैं या उनसे जो आदेश या निर्देश मिल रहे हैं या जो उनसे फीडबैक मिल रहा है उसके ऊपर कार्य करना आसान हो जाता है। इसके बाद तीसरा जो आता है वो है करियर बढ़ोतरी अवसर, करियर एडवांसमेंट। जब एम्प्लॉयज़ को लगता है कि नहीं, हम अच्छा कार्य करेंगे, समर्पण भाव से करेंगे तो हमारी पदोन्नति होने की संभावना है, पदोन्नति के साथ साथ हमारे सैलरी में भी इंक्रीमेंट होगा, यहाँ पदोन्नति से क्या होगा, स्टेटस बढ़ेगा उनके। मान लीजिए एक बी ग्रेड एम्प्लॉय है, अगर वो ग्रेड एम्प्लॉय बनता है तो अपने आप उसके स्टेटस में डिफरेंस आ जाता है। इकोनॉमिकली ही नहीं, नॉन इकोनॉमिकली भी देखिएगा उसको जो चीज़ें मिलेंगी, जैसे जो कि मैंने पहले इसमें बताया था, पद मिलते ही क्या अन्य सुविधाएँ भी मिल जाती हैं। तो उस स्थिति में वो क्या समझेगा, अपने आप को सेटिस्फाइड या संतुष्ट समझेगा और मोटिवेटेड फील करेगा, अभिप्रेरित फील करेगा और वो क्या करेगा, अपने समर्पण भाव से काम करेगा। किस लिए? ताकि वह संगठन जो है उसके ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सके। इसके बाद जो नेक्स्ट प्रेरणा आती है वह है कार्य संपन्नता यानी जॉब इनरिचमेंट। जॉब इनरिचमेंट में क्या होगा, वो उसको सारे अधिकार दिए जाते हैं ताकि वह उस जो दिए गए कार्य है उसको वह अपने हिसाब से कर सके, उसके लिए वह डिसीजंस ले सकता है, वह उसके लिए ज़िम्मेदार होगा, उसको उसके लिए उसको किस तरह के कर्मचारी लगेंगे उनकी नियुक्ति करना या अन्य कोई भी अधिकार जो उस कार्य से रिलेटेड है वो सारे अधिकार उसको दिए जाएंगे। इस स्थिति में भी क्या होगा, वह खुश रहेगा और वह अपने आप को पावरफुल महसूस करेगा। नेक्स्ट आता है कर्मचारी पहचान कार्यक्रम, एम्प्लॉय रिकॉग्निशन प्रोग्राम्स। जैसे कि मैंने बताया कि अपने अंडर जो एम्प्लॉयज़ काम करना है उनको पहचानना और उनको क्या करना, रिक्रूट करना या उनकी भर्ती करना। तो ये सारी स्थितियों में क्या होता है कि उनके पास पावर्स होते हैं, किसके पास, जो पद को होल्ड करते हैं या पदाधिकारी होते हैं, वो क्या करते हैं, अपने हिसाब से लोगों को हायर करते हैं, उनको अपने हिसाब से ट्रेनिंग प्रोग्राम्स देते हैं, उनको अपने हिसाब से कार्य सिखाते हैं, क्योंकि किस तरह का कार्य करना है, कैसे टारगेट अचीव करना है within the given period. Within the given period मतलब जो काम के लिए समय सुनिश्चित किया गया है उस सुनिश्चित समय में उस कार्य को किस तरीके से पूरा किया जाए, उसके लिए किस तरीके के, के व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, उसका चुनाव कैसे करना, ये सारे अधिकार जो हैं वो उस व्यक्ति को दिया जाए। तो इस स्थिति में भी क्या होगा, वह संतुष्ट होगा, वह पदाधिकारी, और वह अच्छे से कार्य करेगा। उसके बाद आता है जॉब सिक्योरिटी। उस व्यक्ति को पता है या उस एम्प्लॉय को पता है कि उसके करियर का ग्रोथ होना है, वह अपनी सैलरी से सेटिस्फाइड है। उसके बाद वह यह भी जानता है कि कुछ समय के बाद उसका प्रमोशन होना है या कुछ समय के बाद उसकी सैलरी में या उसके वेतन में क्या है और जुड़ना है या वेतन में सुधार होना है। तो इस स्थिति में क्या होगा, वो जानता है कि नहीं, मैं प्रॉपरली जॉब से सिक्योर हूँ, मुझे या मेरा कोई रिप्लेसमेंट नहीं है या कोई व्यक्ति दूर से ऐसा नहीं आने वाला है कि मुझे मैनेजमेंट की तरफ से बोला जाए अब आपकी आवश्यकता नहीं, आप जा सकते हैं, ये स्थिति भी नहीं है।
जब पूरी तरीके से वह व्यक्ति क्या है, सिक्योर है, संतुष्ट है, तो वह उस स्थिति में क्या करेगा, अपने समर्पण भाव से काम करेगा, क्योंकि उसको दूसरी चिंताएँ ही नहीं हैं। वो इन चिंताओं से मुक्त हो चुका है कि उसका जॉब रहेगा या नहीं रहेगा, उसके करियर को ग्रोथ मिलेगा या नहीं मिलेगा, या उसकी मेहनत के हिसाब से उसको वेतन या अनफाइनेंशियल बेनिफिट्स या कह सकते हैं वित्तीय जो प्रेरणाएँ दी जाएँगी कि नहीं जाएँगी, उनको ये चिंता करने की ज़रूरत नहीं, वो सब उनको मिल रहा है, वह संतुष्ट हैं और इसलिए क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ अब वो संगठन के किसके लिए, संगठन के लाभार्जन के लिए कार्य करेंगे। उसके बाद हम आगे आते हैं जो कह रहा है कर्मचारी भागीदारी यानी एम्प्लॉय पार्टिसिपेशन। मैनेजमेंट जो पॉलिसीज़ बनाती हैं उन पॉलिसीज़ को बनाने, उनको इम्प्लीमेंट करने या लोगों पर लागू करने के लिए अब उनका भी योगदान होगा। यहाँ पे क्या हुआ, उनको और भी अधिकार मिल गए और भी संतुष्ट हो गए। तो यहाँ पे कर्मचारी की भागीदारी आई कि कंपनी को किस तरीके से आगे बढ़ाया जा सके, या उनसे सुझाव मांगा जा रहा है कि किस तरीके से हम और क्या चीज़ें करें कि जो कंपनी का गोल है वो अचीव किया जा सके। तो यहाँ पे भी उनमें संतुष्टि की भावना आएगी कि नहीं, हमको क्या किया जा रहा है, हमसे सुझाव मांगा जा रहा है, हमको वो पद, वो पदाधिकार दिया जा रहा है, हमको वो रिस्पेक्ट मिल रहा है। अंतिम बिंदु आता है, वो कहता है कर्मचारी सशक्तिकरण, एम्प्लॉय एम्पावरमेंट। यहाँ पर वो सारे अधिकार उनको दिए जाएँगे और उन सारे अधिकारों को वो क्या करेंगे, इंजॉय करेंगे और उन अधिकारों को सही तरीके से उपयोग करके वो संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति करेंगे। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या किया, वित्तीय और अवित्तीय प्रेरणाओं को समझा। अब हम इन वित्तीय और अवित्तीय जो प्रेरणाएं हैं उनमें अंतर को जानते हैं। मौद्रिक तथा अमौद्रिक प्रेरणाओं में अंतर, difference between monetary and non monetary incentives. अंतर का पहला आधार नाप यानी मेजरमेंट ले तो मौद्रिक प्रेरणाएँ यानी मॉनेटरी इंसेंटिव्स में देखें तो इन्हें मुद्रा के रूप में नापा जा सकता है, और नॉन मॉनेटरी यानी अमौद्रिक प्रेरणाएँ लें तो इन्हें मुद्रा के रूप में नहीं नापा जा सकता। दूसरा अंतर का आधार उपयुक्तता यानी सूटेबिलिटी लें तो ये निम्न स्तरीय कर्मचारियों के लिए अधिक उपयुक्त है। कौन? मौद्रिक प्रेरणाएं। और अमौद्रिक प्रेरणाएं देखें तो ये प्रबंधकों एवं उच्च स्तरीय कर्मचारियों के लिए अधिक उपयुक्त है। उसी तरह संतुष्टि का स्तर हम तीसरा अंतर का आधार लेते हैं, जिसे लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन इंग्लिश में कहते हैं। तो मौद्रिक प्रेरणाएं में देखें तो ये निम्न स्तरीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करता है, और अमौद्रिक प्रेरणाएं देखें तो ये रोटी, कपड़ा, इनसे उच्च स्तरीय आवश्यकताएं जो हैं, सम्मान, पद व आत्मप्राप्ति, इन चीज़ों की संतुष्टि हेतु होती है।
उसी तरह हम चौथा अंतर का आधार देखने योग्य यानी विजिबिलिटी लें तो वित्तीय प्रेरणाओं को देखा जा सकता है क्योंकि इन्हें मुद्रा के रूप में आंका जा सकता है। और अवित्तीय प्रेरणाओं को देखा नहीं जा सकता क्योंकि इन्हें मुद्रा के रूप में मापा नहीं जा सकता। इसी तरह पांचवा हम अंतर का आधार यदि उदाहरण यानी एग्जाम्पल लें तो मौद्रिक प्रेरणाएँ देखते हैं तो उसमें वेतन एवं भत्ते, बोनस, अनुलाभ आदि आते हैं और अमौद्रिक प्रेरणाओं में देखते हैं तो पद, सेवा, सुरक्षा कर्मचारी और भागीदारी आदि इसमें आते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने मौद्रिक एवं अमौद्रिक प्रेरणाओं में अंतर को जाना।